नमस्कार students, DS educator YouTube channel पर आपका स्वागत है। और जैसा कि हम लोगों ने एक श्रृंखला शुरू की थी Current Affairs With Newspaper, समाचार पत्रों के माध्यम से समसामयिकी। मैं आपको बता दूं कि इस श्रृंखला में हम लोग आगे बढ़ेंगे और मैंने इसमें एक परिवर्तन किया है। आ, इस वीडियो के साथ हम आ, न केवल करंट अफेयर को पढ़ेंगे, करंट अफेयर के साथ साथ हम उसी पर आधारित लगभग 10 से 15 क्वेश्चन एक स्लाइड में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो शुरू में हम लोग समाचार पत्रों के ऊपर डिस्कस करेंगे, बहुत महत्वपूर्ण जो खबर होंगी उसके ऊपर, और उसके पश्चात जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हाल ही के दिनों में निकल कर के सामने आए हैं उनके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। तो ये बहुत ही एक अलग कॉन्सेप्ट लाने का प्रयास मैंने किया है और उम्मीद है कि आप लोगों को ये थोड़ा पसंद भी आएगा और आप लोग इसको सपोर्ट करेंगे। तो एक तो आप लोग चैनल को शेयर और सब्सक्राइब कर लें और उसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं। ध्यान रहे, यदि आप पूरे वीडियो को देखोगे तो ही आपको सारे क्वेश्चंस मिल पाएंगे और आपको फ़ायदा मिल पाएगा। देखो, मेहनत का फ़ायदा तभी मिलता है जब आप लोग उसे देखें और पूरा देखें। यदि आप लोग उसको देखते नहीं हैं और आगे चले जाते हैं तो जो मेहनत होती है वो बेकार हो जाती है। तो हम शुरू करते हैं आज की खबरों के ऊपर ये बुलेटिन। शुरुआत में आप देखोगे कि बहुत बुरी खबर के साथ आज की शुरुआत हुई है। ये आप लोग देख पाओगे, अच्छी खबर नहीं है। Former cricketer and Uttar Pradesh minister Chetan Chetan Chauhan dies of Covid nineteen. तो कोविड नाइन्टीन ने भारत के एक फॉर्मर क्रिकेटर की जान ले ली है और ये मल्टी ऑर्गन फेलियर के कारण इनका निधन हुआ है और ये यूपी सरकार में मंत्री भी थे। इसके बाद अगली न्यूज़ है, अगली न्यूज़ भारत के लिए बेहद अच्छी खबर है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो कुछ नया करने के लिए जाने जाते हैं, उन्होंने एक मिशन लॉन्च किया है। आपको ध्यान रखना होगा कि अभी हाल ही में यानी कल भारत ने अपना चौहत्तरवां स्वतंत्रता दिवस है वो मनाया है। तो नेशनल डिजिटल हेल्थ मिशन की शुरुआत लाल किले की प्राचीर से हमारे प्रधानमंत्री महोदय ने की है। और आप लोग देख पाओगे कि खबर है कि मोदी जी ने लाल किले की प्राचीर से घोषणा की है कि हर भारतीय को एक हेल्थ आईडी दी जाएगी जो स्वास्थ्य खाते की तरह होगी। आपके हर टेस्ट, हर बीमारी में इसका जिक्र होगा, किस डॉक्टर से कौन सी दवा आपको दी है, डायग्नोसिस क्या था और यह सब आपको पता चलेगा। ध्यान रहे यहाँ पर चार चीज़ें इस जो डिजिटल हेल्थ मिशन है इसके अंतर्गत होंगी। एक तो आपकी हेल्थ आईडी बनेगी, जिसके अंतर्गत हर आदमी को अपना एक हेल्थ आइडेंटिटी कार्ड बनाना होगा, जिसके माध्यम से उसको उसका पूरा जो बीमारी का रिकॉर्ड है वो उसमें दर्ज होगा। इसके बाद पर्सनल हेल्थ रिकॉर्ड रहेगा। इसके बाद डॉक्टर को भी अपना रजिस्ट्रेशन कराना होगा और उनकी अपनी यूनिक आइडेंटिटी होगी। और इसके बाद हेल्थ फैसिलिटी रजिस्ट्री होगी, जिसमें हॉस्पिटल, क्लिनिक, लैब और स्वास्थ्य सेवा से संबंधित जो दूसरी फैसिलिटी है वो जुड़ सकती हैं। और ये सभी जानकारी एक साथ एक प्लेटफॉर्म पर उपलब्ध हो पाएंगी और इसे वेब और एप्लीकेशन दोनों माध्यम से जारी किया जा सकेगा। ये बहुत अच्छा मिशन है, पॉजिटिव सेंस में इसको लेना चाहिए कि चौहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के अवसर पर पीएम ने इनकी इसकी घोषणा की है। थोड़ा सा और आगे आप बढ़ोगे यहाँ पर तो आप यहाँ पर देखोगे कि प्रधानमंत्री जी ने चीन के ऊपर निशाना साधा है, लेकिन चूंकि ये जीके का कोई खास क्वेश्चन बनता नहीं है फिलहाल यहाँ पर, इससे आप देखोगे तो कि इसका कोई क्वेश्चन नहीं बनता, लेकिन ये क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है। हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस जो है, राजस्थान हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इंद्रजीत महंती। और ध्यान रहे ये तो कोई नहीं पूछेगा कि कोरोना पॉजिटिव हुए थे कि नहीं हुए थे, लेकिन यहाँ पर ये पूछा जा सकता है कि राजस्थान के चीफ जस्टिस का नाम क्या है। तो इंद्रजीत महंती जो है राजस्थान के चीफ जस्टिस हैं और राजस्थान अभी हाल ही में बहुत सुर्खियों में रहा है, तो राजस्थान से संबंधित जो क्वेश्चन है वो आगामी प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं। इसके बाद और आप थोड़ा सा आगे बढ़ोगे तो एक अलग खबर आपको नज़र आएगी यहाँ पर। भारत के दो स्टार क्रिकेटरों ने एक साथ संन्यास लेने की घोषणा कर दी। यहाँ पर आप देखोगे कि सबसे पहले एम एस धोनी, जिन्होंने उनतालीस साल की एज में कल अपने रिटायरमेंट की घोषणा की, और धोनी एकमात्र ऐसे क्रिकेटर रहे हैं जिन्होंने तीन आईसीसी की ट्रॉफियां जीती। उन्होंने आईसीसी के तीनों पुरस्कार एक साथ जीते। और मैं आपको बता दूं कि उनको भारत के जो प्रमुख पुरस्कार हैं, खेल रत्न पुरस्कार से लेकर के पद्म श्री पद्म भूषण तक से उन्हें नवाजा गया। तो ये बहुत बड़ा पुरस्कार किसी भी खिलाड़ी के लिए होता है। और एम एस धोनी ने भारतीय क्रिकेट का कद जो है वो काफ़ी ऊंचाइयों तक पहुंचाया। तो आपके लिए ज़रूरी है कि एम एस धोनी से संबंधित कुछ चीज़ें आप लोग याद करें। आ, मैं आपको ये पूछना चाहूँगा, आप कमेंट बॉक्स में जब वीडियो देख लें पूरा तो बताएं कि एम एस धोनी ने अपना पहला जो इंटरनेशनल मैच है वो किस देश के खिलाफ खेला था।
ये आप लोग मुझे बताओगे। और इसके बाद मैं आपको बता दूं कि एक और होनहार और बहुत प्रसिद्ध सितारे क्रिकेट के और चेन्नई सुपर किंग्स में धोनी के साथी सुरेश रैना ने भी माही के साथ ही, माही धोनी का निकनेम है, रैना ने भी माही के साथ ही रिटायरमेंट की घोषणा कर दी है। और इस प्रकार से दो क्रिकेटरों का करियर एक दिन में समाप्त हो गया। इन दोनों को उज्जवल भविष्य की शुभकामनाएं। रैना के बारे में आपको बता दूं कि रैना भारत के पहले क्रिकेटर थे जिन्होंने क्रिकेट के तीनों प्रारूप यानी टेस्ट, वनडे और टी ट्वेंटी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सबसे पहले शतक लगाया था। तो ये बहुत बड़ी उपलब्धि थी रैना के लिए। इसके बाद मैं आपको बता दूं, प्रश्नों की हम लोग सीरीज शुरू करने वाले हैं। तो आप लोग देखोगे कि निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार भारतीय जो पूर्व कप्तान है महेंद्र सिंह धोनी को नहीं मिला है? नहीं मिला है, ध्यान रहे मैं जो क्वेश्चन पूछ रहा हूँ वो क्या है, महेंद्र सिंह धोनी को निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार नहीं मिला है। इसके बाद अगला क्वेश्चन आप लोग पढ़ोगे, भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर हैं वो कौन है? भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में शतक शतक लगाने वाले पहले क्रिकेटर कौन हैं? तो फर्स्ट प्लेयर कौन है जिसने ऑल थ्री फॉर्मेट्स जो इंटरनेशनल क्रिकेट के हैं उसके अंतर्गत सेंचुरीज लगाई हैं? ऑप्शन आपके सामने है सुरेश रैना, विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी और रोहित शर्मा। आप लोग इनमें से किसी एक पे टिक करें। क्वेश्चन नंबर थ्री के ऊपर आप लोग आ रहे हैं। आ, तो इसमें मैं आपको यह है कि राजस्थान के मुख्य सचिव कौन है, या मुख्य, ये थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, मुख्य सचिव है। तो राजस्थान के मुख्य सचिव हैं वो कौन है वर्तमान में, क्योंकि इनको परिवर्तित किया गया है, हाल ही में इनकी नियुक्ति हुई है, इसलिए ये क्वेश्चन भी राजस्थान के स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो दीपक कुमार, डीवी जैन, अशोक कुमार और राजीव स्वरूप में से कौन है ये आप लोग बताओगे कमेंट बॉक्स में। आ, वीडियो के आखिर में हम लोग इनके आंसर्स के ऊपर भी डिस्कस करेंगे। हाल ही में जम्मू कश्मीर का राज्यपाल किसे बनाया गया है? तो यहाँ भी आप देखोगे कि आपके सामने चार ऑप्शन हैं, केशव प्रसाद मौर्य है, जीसी मुर्मू है, मनोज सिन्हा है, नजमा हेपतुल्ला है। तो इनमें से कोई एक है जिन्हें हाल ही में जम्मू कश्मीर का राज्यपाल बनाया गया है। तो इसका आंसर आप लोग करोगे। क्वेश्चन नंबर फाइव के ऊपर जाते हैं कि लोकसभा ने कर्मचारियों एवं अधिकारियों के लिए शुरुआती स्तर पर किस भाषा का एक पाठ्यक्रम शुरू किया है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, यूपीएससी स्तर का क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। और जो ये इस क्वेश्चन में आपके सामने ऑप्शंस दिए हुए हैं, फ्रांसीसी, जर्मन, जापानी और रूसी। तो इसका आंसर आप लोग मुझे बताएंगे कमेंट बॉक्स में। इसके बाद आप देखोगे कि हाल ही में स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की कौन सी जो पुण्यतिथि है जो आज ही मनाई जा रही है, यानी 16 तारीख को। तो कौन सी थी? नंबर आपको बताना है, फिफ्थ, थर्ड, फोर्थ या सेकंड। तो ये आप लोग बताओगे। इसके बाद हम अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन, स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो आप देखोगे अटल सत्य, अटल स्थल, सदैव अटल, अटल सत्य या अटल शांति। तो ये आपको बताना है इसका आंसर। इसके बाद नेक्स्ट आप चलोगे कि भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी CAG, controller and auditor general किन्हें बनाया गया है? आलोक श्रीवास्तव, राजीव महर्षि, सुनील अरोड़ा और जीसी मुर्मू। तो ये आप लोग देखें और मुझे बताएं, इसके बाद इनके ऊपर डिस्कस करेंगे। आ, अगला क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है, नई शिक्षा नीति 2020 का ड्राफ्ट किसने तैयार किया था? K Kasturirangan, S Subrahmanyam, C R Kothari या रमेश पोखरियाल निशंक। देख लें आप लोग, वीडियो को पॉज करके देख लें, जहां आपको लगता है कि मेरी स्पीड कम है, ज़्यादा है या वॉइस में कोई इशू है, आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। आ, अगला क्वेश्चन, हाल ही में एक चर्चित चर्चित जो क्रिकेटर और यूपी सरकार के में एक मंत्री का कोरोना के चलते निधन हो गया है। आ, तो ये भी मैंने आपको आ, आज की अखबारों की कटिंग में बताया था। नंदू नादकर्णी, बीनू मानकड़, चेतन चौहान और चेतन शर्मा। आप लोग जो भी राइट आंसर है उस पर टिक करें और उसके बाद हम लोग इनके आंसर्स के ऊपर डिस्कस करना शुरू करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार महेंद्र सिंह धोनी को नहीं मिला है? तो यहाँ आप लोग देखोगे कि कौन सा पुरस्कार नहीं मिला है, तो यहाँ पर सी ऑप्शन इसका राइट है, सी ऑप्शन इसका आंसर रहेगा, क्योंकि पद्म विभूषण है वो एम एस धोनी को नहीं मिला है। इसके अलावा तीनों पुरस्कार एम एस धोनी को आ, मिल चुके हैं। इसके अलावा अगले क्वेश्चन के ऊपर हम आते हैं। भारत की तरफ से अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के तीनों प्रारूपों में जो शतक लगाने वाले क्रिकेटर हैं वो कौन है? पहले क्रिकेटर की यहाँ पर बात हो रही है। इसके बाद और भी खिलाड़ियों ने ऐसा कारनामा किया है, तो इसका आंसर सुरेश रैना है। सबसे पहले ये कारनामा करने वाले जो खिलाड़ी थे वो आ, सुरेश रैना थे। तो ऑप्शन ए यहाँ पर ऑप्शन रहेगा, इसका आंसर रहेगा Suresh Raina, sorry A option है। नेक्स्ट आप लोग बढ़ेंगे अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री, राजस्थान के मुख्य सचिव कौन है? ये मुख्य सचिव थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया था, यहाँ पर इसको आप लोग थोड़ा सा ठीक कर लेंगे और इसके बाद इसका आंसर हम लोग देखेंगे कि हाल ही में राजीव स्वरूप को नया मुख्य सचिव अशोक गहलोत ने नियुक्त किया है। तो ये हमारा अगला क्वेश्चन हो गया, इसका आंसर भी हो गया। क्वेश्चन नंबर फोर के ऊपर हम लोग चलते हैं। हाल ही में जम्मू कश्मीर का राज्यपाल किन्हें बनाया गया है? तो ये जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इम्पोर्टेंट है क्योंकि ये भी नियुक्ति बहुत नई हुई है। तो मनोज सिन्हा यूपी के रहने वाले हैं और पूर्व केंद्रीय मंत्री हैं। इन्हें यहाँ पर अगला क्वेश्चन, लोकसभा ने कर्मचारियों और अधिकारियों के लिए शुरुआती स्तर पर किस भाषा का पाठ्यक्रम शुरू किया है? ध्यान रहे ये ऐसे जो क्वेश्चन है काफ़ी स्तरीय क्वेश्चन होते हैं और इनको आप अच्छे से थोड़ा सा सीरियसली देखें। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप दोगे तो ऑप्शन ए है फ्रांसीसी भाषा में ये पाठ्यक्रम शुरू किया गया है। और आप लोग मुझे बताओगे कि किस संस्था के सानिध्य में लोकसभा के कर्मचारियों के लिए ये पाठ्यक्रम है वो चल रहा है। यदि आप लोग ढूंढ पाते हो तो सर्च करें, थोड़ा सा गूगल करें और कमेंट बॉक्स में बताएं। हाल ही में स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी की जो पुण्यतिथि थी वो कौन से नंबर की थी, ये आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएं। जो बताना बताया आपने कुछ बच्चों ने। और अब आप लोग देखेंगे यहाँ पर कि सेकंड थी ये, द्वितीय पुण्यतिथि थी और भारत के पूर्व प्रधानमंत्री। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन, स्वर्गीय श्री अटल बिहारी वाजपेयी जी के समाधि स्थल को किस नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर भी मैं आपको बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लेते हुए इसके सीधे इसके आंसर पर आ जाता हूँ। ऑप्शन नंबर बी सदैव अटल। और यहीं जाकर के हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने इनको आज श्रद्धांजलि अर्पित की है। इसके बाद आप देखोगे कि भारत के नए नियंत्रक और महालेखा परीक्षक यानी सीएजी किन्हें नियुक्त किया गया है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। और जीसी मुर्मू जो पूर्व में जम्मू कश्मीर के राज्यपाल थे उनको यहाँ पर नियुक्त किया गया है जीसी मुर्मू को। और जीसी मुर्मू जो है वो पहले आदिवासी हैं जो इस पद पर पहुँचे हैं। इसके बाद थोड़ा सा और आगे बढ़ेंगे। नई शिक्षा नीति 2020 का ड्राफ्ट है वो किसने तैयार किया है? तो इस नई शिक्षा नीति का जो सुझाव यदि किसने दिया है ये पूछा जाए तो आप आंसर एस सुब्रमण्यम करोगे, लेकिन यदि ड्राफ्ट किसने तैयार किया है ये पूछा जाए तो ऑप्शन नंबर ए के कस्तूरी रंगन इसका आंसर होगा। इसके अतिरिक्त जो आखिरी क्वेश्चन है आज की श्रृंखला का, हाल ही में एक चर्चित क्रिकेटर और यूपी सरकार के एक मंत्री का कोरोना के चलते निधन हो गया। मैं आपको बता दूं कि सत्तर के दशक में ये बहुत फेमस क्रिकेटर थे और एकमात्र ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने चालीस टेस्ट मैच खेले, रन भी काफ़ी बनाए, दो हज़ार से ज़्यादा रन बनाए और कोई शतक नहीं लगा पाए ये। और सुनील गावस्कर, सनी सनी गावस्कर के साथ इनके इनकी जोड़ी काफ़ी प्रसिद्ध रही, सी चेतन चौहान। और आज तिहत्तर वर्ष की एज में जो है इनका निधन हो गया कोरोना की महामारी के चलते। तो इस प्रकार से ये आज की जो क्वेश्चनों की और अखबारों की श्रृंखला है वो समाप्त होती है। उम्मीद है कि आपको पसंद भी आई होगी और आप लोग इसी तरीके से इस सीरीज़ को थोड़ा सा यदि आप चाहते हो कि मैं आगे बढ़ाऊं तो आप देखें और इसको अपने साथियों के साथ शेयर करें। और मैं इसमें जो भी अपग्रेडेशन करना आपको लगे कि ये अपग्रेडेशन होना चाहिए, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें, मैं उस अपग्रेडेशन को करने का प्रयास करूँगा। Thank you so much.